Hello everyone, welcome to ExamQuest. EPFO enforcement officer, accounts officer examination के बाद काफ़ी एस्पिरेंट्स को ईपीएफओ की APFC वैकेंसीज का भी वेट है। एक रीसेंट आरटीआई भी सर्कुलेट हो रही है जिसे देखकर भी ऐसा लगता है कि APFC की वैकेंसीज भी आएंगी, इसलिए अब इस एग्जामिनेशन की प्रिपरेशन को और डिले करना सही नहीं होगा। लेकिन एक एस्पिरेंट का मोटिव होता है एक अच्छी जॉब लेना, तो अच्छी जॉब में प्रिपरेशन हमेशा इस तरह होनी चाहिए जिसमें एक सिंगल प्रिपरेशन से आपके मल्टीपल एग्जामिनेशंस टारगेट हो जाएं। सिर्फ एक ही एग्जाम के पीछे प्रिपरेशन करते रहना कभी भी सही स्ट्रेटेजी नहीं मानी जाती। इस वीडियो में भी हम एक ऐसी ही स्ट्रेटेजी की बात करेंगे कि आप किस तरह अपनी प्रिपरेशन को स्टार्ट कर सकते हैं, किस तरह आप APFC की प्रिपरेशन करते करते बाकी एग्जाम्स को भी टारगेट कर सकते हैं। हमने EPFO enforcement officer, accounts officer के कई सेलेक्टेड कैंडिडेट से बात की ये जानने के लिए कि उन्होंने किस तरह की स्ट्रेटेजी को फॉलो किया था, उनकी बुक लिस्ट क्या रही थी, उन्होंने किन किन जगहों से कौन कौन सी चीज़ें रेफर की थी। आपने दो सेलेक्टेड कैंडिडेट्स के इंटरव्यू ऑलरेडी हमारे चैनल पर देखे होंगे। ऐसे काफ़ी सेलेक्टेड कैंडिडेट्स हैं जिन्होंने हमसे पर्सनली बात की है, कुछ इंटरव्यू नहीं देना चाहते थे, कुछ के इंटरव्यू आप फ्यूचर में भी देखेंगे हमारे चैनल पे। तो उन सबसे बात करने के बाद हमें जो सबसे एफिशिएंट तरीका लगा APFC की प्रिपरेशन का, उसी के रिगार्डिंग हम ये वीडियो बना रहे हैं। एक एस्पिरेंट का सबसे अच्छा गाइड होता है syllabus and previous year paper. तो इस वीडियो के अंदर सबसे पहले हम syllabus को डिस्कस करेंगे, उसके बाद एक एनालिसिस करेंगे प्रीवियस ईयर के पेपर का कि APFC प्रीवियस पेपर के अंदर किस सब्जेक्ट से, किस टॉपिक से कितने क्वेश्चन पूछे गए, एनफोर्समेंट ऑफिसर, अकाउंट्स ऑफिसर का जो रीसेंट पेपर हुआ है उस रीसेंट पेपर में किस सब्जेक्ट को कितनी वेटेज दी गई, और इसी एनालिसिस के बाद हम अपनी स्ट्रेटेजी को आगे लेके जाएंगे। हम डिस्कस करेंगे कि जो सेलेक्टेड कैंडिडेट्स हैं उन्होंने किस तरह की स्ट्रेटेजी को फॉलो किया। अगर आप पेड कोर्स लेना चाहते हैं तो examquest का कोर्स कब से स्टार्ट हो रहा है वो डिस्कस किया जाएगा, और अगर आप खुद से प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो आप कौन-कौन सी बुक्स को, कौन-कौन से सोर्सेज को फॉलो कर सकते हैं वो भी इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करेंगे। APFC के syllabus की अगर हम बात करें तो इसके syllabus के अंदर जनरल इंग्लिश और मैथ्स शामिल है। इसके साथ साथ आपको करंट अफेयर्स पढ़ना है। जनरल स्टडीज़ के जो टॉपिक्स हैं उसके अंदर आपको हिस्ट्री पढ़ना है। इस हिस्ट्री के अंदर आर्ट एंड कल्चर को अलग से मेंशन किया गया syllabus के अंदर, तो इसके ऊपर भी एक खासा ध्यान हमें देना होगा। इंडियन पॉलिटी और इंडियन इकोनॉमी भी हमारे syllabus के अंदर शामिल है। इसके साथ साथ आपको accountancy, industrial relation and labour law cover करना है, कंप्यूटर, जनरल साइंस, ये दोनों चीज़ों को भी आपको प्रिपेयर करना है। ये जो सारा का सारा syllabus है जो आप इन ब्लू बॉक्सेस के अंदर देख रहे हैं, ये syllabus कॉमन है ईपीएफओ के एनफोर्समेंट ऑफिसर, अकाउंट ऑफिसर के syllabus के साथ, यानी कि इन दोनों का syllabus जो है वो इस हद तक मैच करता है। APFC के एग्जाम के अंदर आपको कुछ एक्स्ट्रा टॉपिक्स भी syllabus के अंदर मेंशन्ड मिलते हैं। ये टॉपिक्स कौन से हैं? Population development, globalisation, governance, auditing, insurance and statistics. अगर आप APFC का previous year question paper download करना चाहते हैं तो आप उसको हमारे टेलीग्राम चैनल से भी डाउनलोड कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएगा।
इस syllabus को कवर करने में एस्पिरेंट्स को जो सबसे ज़्यादा दिक्कत आती है वो ये आती है कि इस syllabus में कुछ ऐसे टॉपिक्स, कुछ ऐसे सब्जेक्ट्स दिए हुए हैं जो बाकी एग्जाम्स के अंदर नहीं पूछे जाते, जैसे कि आपका अकाउंटेंसी हो गया, इंडस्ट्रियल रिलेशन लेबर लॉ हो गया, इस तरह की चीज़ें बाकी सब्जेक्ट्स में नहीं होती। तो एस्पिरेंट्स ने इन टॉपिक्स को कभी भी पढ़ा नहीं होता। इन टॉपिक्स को देख के उन्हें समझ में ही नहीं आता है कि वो इसकी तैयारी को कैसे स्टार्ट करें। तो इस डर की वजह से बहुत सारे एस्पिरेंट्स ऐसे हैं जो फॉर्म भले ही फिल कर देते हैं, लेकिन इसकी प्रिपरेशन को पूरे दिल के साथ एक होल हार्टेड प्रिपरेशन नहीं दे पाते हैं। ठीक है, तो ऐसा आपको बिल्कुल भी नहीं करना है। अभी जब हम प्रीवियस ईयर पेपर्स की एनालिसिस करेंगे तो आप देखेंगे कि ये जो टॉपिक्स हैं, जो टॉपिक्स आपने हो सकता है कभी भी ना पढ़े हो, ये टॉपिक्स बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं है, इनसे आपको बहुत ज़्यादा डरने की ज़रूरत नहीं है। तो ये सबसे बड़ी प्रॉब्लम होती है कि जो टॉपिक्स आज तक कभी भी नहीं पढ़े उनको आप किस तरह से स्टार्ट कर सकते हैं। दूसरी जो दिक्कत आती है, दूसरी दिक्कत यह है कि syllabus के अंदर जो सब्जेक्ट्स हैं वो बहुत ही ज़्यादा वेरीड हैं। वेरीड मतलब अलग अलग फील्ड से क्वेश्चंस आते हैं, जैसे कि आपको अकाउंट्स भी आनी चाहिए, आपको साइंस भी आनी चाहिए और आपको जनरल स्टडीज़ के भी टॉपिक्स पूरे करने हैं। इसके साथ साथ आपको मैथ्स, रीजनिंग, ये सारे के सारे टॉपिक्स की भी प्रिपरेशन करनी है। अब इसमें दिक्कत ये है कि ये सारे के सारे टॉपिक्स आपको एक ही जगह पर ईजीली नहीं मिलते। जो कुछ कुछ आप मार्केट में बुक्स देखेंगे जिसमें लिखा होता है कि APFC का पूरा syllabus उस बुक के अंदर है, तो वो जो बुक्स होती हैं वो भी बहुत ज़्यादा एफिशिएंट नहीं होती। जो एनफोर्समेंट ऑफिसर, अकाउंट्स ऑफिसर के लिए सेलेक्टेड कैंडिडेट्स हैं, उन्होंने भी ये कहा है कि उन्होंने भी बुक्स खरीदी थी ईपीएफओ वाली, लेकिन उन बुक से उन्हें कोई खास फ़ायदा मिला नहीं। तो जो सिंगल बुक्स होती हैं जिसमें पूरे syllabus वो मेंशन करते हैं कि सब कुछ कवर होगा, वो सारी बुक्स बहुत ज़्यादा एफिशिएंट नहीं होती, तो इसीलिए उनके पीछे आपको नहीं भागना है। ठीक है, तो अब सवाल ये आता है कि ये जो अलग-अलग टॉपिक्स हैं इनको किस तरह प्रिपेयर करें, तो इसके लिए हम वीडियो के लास्ट में आपको सारे के सारे सोर्सेज और बुक लिस्ट भी प्रोवाइड कर देंगे। तीसरी जो दिक्कत आती है वो है करंट अफेयर्स से जुड़ी हुई। ईपीएफओ एग्जामिनेशन के अंदर करंट अफेयर्स की वेटेज बहुत ज़्यादा है, जो प्रीवियस ईयर एनालिसिस के अंदर हम देखेंगे। अब इस करंट अफेयर्स को कैसे प्रिपेयर किया जाए, ये सबसे बड़ा चैलेंज हमारे सामने खड़ा होता है। ठीक है, तो हम इस syllabus को एनालाइज करने के लिए syllabus को कुछ ग्रुप्स के अंदर बांट लेते हैं। ग्रुप्स क्या हैं? एक हम वैसा ग्रुप बना लेते हैं जिसके अंदर आपके क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड से जुड़ा हुआ syllabus है। दूसरा ग्रुप है जिसके अंदर आपके जनरल स्टडीज़ का syllabus है। तीसरा ग्रुप हमने वो बना लिया जिसके अंदर सिर्फ और सिर्फ वो सब्जेक्ट्स हैं जो APFC या फिर ईपीएफओ एग्जामिनेशंस के अंदर ही पूछे जाते हैं, जैसे अकाउंट्स, इंडस्ट्रियल रिलेशन, ये सब। ठीक है, अब अगर हम प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर की एनालिसिस करें तो हमें यह देखने को मिलता है कि इंग्लिश के APFC एग्जामिनेशन के अंदर अराउंड टेन क्वेश्चंस पूछे गए थे, और अगर हम एनफोर्समेंट ऑफिसर, अकाउंट्स ऑफिसर की बात करें तो उसके अंदर ट्वेंटी क्वेश्चंस पूछे हुए थे। ये जो पूरी टेबल है मैंने इसी तरह से बाइफर्केट की हुई है।
करंट इवेंट्स की अगर बात की जाए तो इसकी वेटेज APFC के एग्जाम में पंद्रह क्वेश्चंस करंट अफेयर्स के आए थे, जिसमें से फाइव क्वेश्चंस डायरेक्टली आपके स्कीम्स के थे, सेवन क्वेश्चन आपके साइंस एंड टेक्नोलॉजी के थे, जो भी इमर्जिंग टेक्नोलॉजी के बारे में उस टाइम पर बात हो रही थी, आज से पाँच छः साल पहले इसका पेपर हुआ था, तो वो साइंस एंड टेक के क्वेश्चन आए थे और तीन आपके एनवायरनमेंट से जुड़े हुए क्वेश्चंस थे, ठीक है। तो करंट इवेंट्स को लेके APFC के एग्जाम के अंदर बहुत ही मैं कहूँगा लॉजिकल क्वेश्चंस थे। अगर आप यूपीएससी के किसी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आप सबसे ज़्यादा स्कीम्स के ऊपर फोकस करते हैं, साइंस एंड टेक के अंदर क्या क्या चीज़ें चल रही हैं इनके ऊपर फोकस करते हैं, ठीक है। लेकिन जो आपका एनफोर्समेंट ऑफिसर, अकाउंट्स ऑफिसर का पेपर हुआ था उसमें करंट इवेंट्स की वेटेज जो है वो इंक्रीज हो गई थी। यहाँ पे आपको बहुत ज़्यादा स्कीम्स देखने को नहीं मिली थी, साइंस एंड टेक के क्वेश्चंस थे लेकिन बहुत ज़्यादा नहीं थे। यहाँ पे आपको वेरिड तरह के करंट अफेयर्स पूछे थे उन्होंने, जैसे जो वन लाइनर्स होते हैं, अवार्ड्स के बारे में पूछा था, स्पोर्ट्स के बारे में पूछा था, तो इस तरह के करंट अफेयर्स भी देखने को मिले थे एनफोर्समेंट ऑफिसर और अकाउंट्स ऑफिसर। हिस्ट्री की अगर बात की जाए तो हिस्ट्री की वेटेज APFC एग्जामिनेशन के अंदर आठ क्वेश्चंस थी और एनफोर्समेंट ऑफिसर के अंदर आपके सिक्सटीन क्वेश्चंस आपके हिस्ट्री, आर्ट एंड कल्चर इन सब के मिला के थे। अब ये वो वाला टॉपिक है जो सिर्फ और सिर्फ APFC के अंदर स्पेशली मेंशन्ड है। मैंने आपको बताया था ना ये पॉपुलेशन डेवलपमेंट और ग्लोबलाइजेशन, तो इस टॉपिक को देख के बहुत सारे एस्पिरेंट्स डर जाएंगे कि ये टॉपिक्स को कैसे कवर करना है। तो आप खुद देखिए APFC एग्जाम के अंदर इसका एक भी क्वेश्चन हमें देखने को नहीं मिलता है, ठीक है। चलिए ये मान लेते हैं कि ये जो APFC का एग्जाम हुआ था ये आज से पाँच छः साल पहले हुआ था। अब हो सकता है वो आपसे कुछ सवाल पूछ भी ले, तो कितने सवाल पूछेगा, एक से लेके दो क्वेश्चन पूछ लेगा, उससे ज़्यादा तो क्वेश्चन पूछेगा नहीं क्योंकि नया टॉपिक है। और ये जो टॉपिक है ये टॉपिक भी ऐसा है जिसके अंदर आपको बहुत ज़्यादा डिटेल में पढ़ने की ज़रूरत नहीं होती। पॉपुलेशन आपके ह्यूमन इकोनॉमी से जुड़ा होता है, ह्यूमन इकोनॉमी कह लीजिए या ह्यूमन ज्योग्राफी कह लीजिए, वहाँ से आप इसको कवर कर सकते हैं। डेवलपमेंट आपके इकोनॉमी का टॉपिक है, जो कि आप अगर इकोनॉमी ढंग से पढ़ रहे हैं तो आपको डेवलपमेंट के कॉन्सेप्ट्स, उनसे जुड़े हुए इंडेक्स, ये सारी चीज़ें आपको पता ही होनी चाहिए। ग्लोबलाइजेशन भी आपके इकोनॉमी के साथ जोड़ के पढ़ सकते हैं। तो ये बहुत डिफिकल्ट टॉपिक नहीं है और बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग है, तो इससे आपको बिल्कुल डरने की ज़रूरत नहीं है। दूसरा अगर हम टॉपिक देखें तो इंडियन पॉलिटी से इंडियन पॉलिटी से APFC के अंदर लगभग नाइन क्वेश्चंस पूछे गए थे। गवर्नेंस का APFC के अंदर एक भी क्वेश्चन हमें देखने को नहीं मिलता, तो इसीलिए गवर्नेंस भले ही नया टॉपिक आपको लग रहा हो, लेकिन इससे भी आपके क्वेश्चंस पहले तो पूछे नहीं गए। अगर पूछे जाते हैं तो गवर्नेंस भी एक बहुत ही ईजी कॉन्सेप्ट है, ठीक है। आपको बहुत ज़्यादा इसके ऊपर दिमाग लगाना भी नहीं पड़ेगा। सबसे अच्छी बात है कि गवर्नेंस आपको रटना नहीं पड़ता। एक बार आप अगर वीडियोज़ को अच्छे से सुन लेंगे या फिर आपने कहीं से भी ढंग से पढ़ लिया, चीज़ें समझ में आ जाएंगी और आप इसको मार्क करके आ जाएंगे, ठीक है। तो ये भी एक ऐसा टॉपिक है जिससे आपको बिल्कुल डरने की ज़रूरत नहीं है। इंडियन इकोनॉमी की अगर बात की जाए तो APFC एग्जामिनेशन के अंदर इंडियन इकोनॉमी के 19 क्वेश्चंस आए थे, बहुत ही ज़्यादा क्वेश्चंस पूछे गए थे APFC एग्जामिनेशन।
19 में से 14 क्वेश्चंस आपकी इंडियन इकोनॉमी के थ्योरी के थे और पाँच क्वेश्चन आपके करंट अफेयर्स के थे। तो देखिए APFC एग्जाम में 15 क्वेश्चंस तो आपके करंट अफेयर्स के डायरेक्टली आ रहे हैं और फिर आपके इंडियन इकोनॉमी के syllabus में भी पाँच क्वेश्चंस आपके और आए थे, यानी कि लगभग 20 क्वेश्चंस आपके करंट अफेयर्स के हो गए। फिर अगर हम एनफोर्समेंट ऑफिसर्स की बात करें तो उसके अंदर इंडियन पॉलिटी और इंडियन इकोनॉमी के मिला के केवल सात क्वेश्चन ही पूछे गए थे, उससे ज़्यादा क्वेश्चंस नहीं पूछे गए। फिर आते हैं उस टॉपिक के ऊपर जो सिर्फ और सिर्फ ईपीएफओ एग्जामिनेशंस के अंदर पूछे जाते हैं, जैसे कि accountancy and auditing. APFC exam के अंदर सिर्फ दो क्वेश्चन थे, एनफोर्समेंट ऑफिसर अकाउंट्स ऑफिसर के अंदर नाइन क्वेश्चन इससे पूछे गए। इंडस्ट्रियल रिलेशन लेबर लॉ के सात क्वेश्चन और इसके अंदर आठ क्वेश्चन पूछे गए। इंश्योरेंस का एक भी क्वेश्चन आपके APFC एग्जामिनेशन के अंदर आपको देखने को नहीं मिलता। इनफैक्ट इंश्योरेंस से जुड़े हुए उस साल में कुछ स्कीम्स लॉन्च हुई थी, कुछ स्कीम्स लॉन्च हुई थी, उन स्कीम्स को करंट अफेयर्स के अंदर रखा हुआ है मैंने, तो वो करंट अफेयर्स के अंदर आपने वैसे भी पढ़ी होगी। तो कुछ भी इंश्योरेंस की जो थ्योरी होती है, इंश्योरेंस की थ्योरी से आपको एक भी क्वेश्चन देखने को नहीं मिलता। कंप्यूटर एप्लीकेशन एक बहुत ही ईजी टॉपिक कहूँगा मैं इसको, ईजी टॉपिक है, इसके बहुत ज़्यादा मटेरियल अवेलेबल नहीं है, आप कहीं से भी इसकी प्रिपरेशन कर सकते हैं और इसकी वेटेज भी आपको अच्छी खासी देखने को मिलती है। आप कंप्यूटर पूरे के पूरे कंप्यूटर के syllabus को पाँच से छः घंटे में फिनिश कर सकते हैं और पाँच से छः घंटे देने के बाद सात क्वेश्चन आपके APFC में पूछे गए और लगभग दस क्वेश्चन आपके ईपीएफओ के एनफोर्समेंट ऑफिसर एग्जाम में पूछे गए। अगर हम मैथ्स की बात करें तो APFC एग्जामिनेशन के अंदर 31 क्वेश्चंस थे जो कि मैथ्स और स्टैटिस्टिक्स से मिला के थे। 27 क्वेश्चन आपके डायरेक्ट मैथ्स के यानी कि क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड के थे, चार क्वेश्चन आपके स्टैटिस्टिक्स के आए थे। स्टैटिस्टिक्स में भी आपके दो थ्योरी क्वेश्चंस थे और दो न्यूमेरिकल क्वेश्चंस आपसे पूछे गए थे, यानी कि स्टैटिस्टिक्स की आपको थ्योरी के साथ साथ न्यूमेरिकल की भी अच्छे से प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। एनफोर्समेंट ऑफिसर के अंदर स्टैटिस्टिक्स का कोई भी syllabus नहीं था, तो इसीलिए एनफोर्समेंट ऑफिसर के अंदर आपके मैथ से या फिर क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड से पंद्रह क्वेश्चंस पूछे गए हैं। जनरल साइंस के आपके तीन क्वेश्चन आए थे APFC एग्जामिनेशन में, लेकिन एनफोर्समेंट ऑफिसर के अंदर आपके 14 क्वेश्चंस, वेटेज बहुत ही ज़्यादा इंक्रीज हो गई है। APFC एग्जामिनेशन के अंदर जनरल साइंस से ज़्यादा क्वेश्चंस साइंस एंड टेक्नोलॉजी के आए थे, जो कि करंट अफेयर्स के अंदर न्यूज़ में थे। मिसलिनियस कुछ क्वेश्चंस थे, APFC के syllabus में कहीं पे भी ज्योग्राफी मेंशन नहीं है, लेकिन दो क्वेश्चन फिर भी इंडियन ज्योग्राफी से उन्होंने पूछे हुए थे और कुछ क्वेश्चंस आपके मिसलिनियस थे। तो ये आपका एक तरह से प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर का एनालिसिस था, ठीक है। तो अगर मैं अपने इसी, ये जो हमने ग्रुपिंग किया था, इसी ग्रुपिंग के अंदर हम इस एनालिसिस को फिट करें तो ये देखिए, अब ध्यान से देखिए, जो टॉपिक्स आपको सबसे ज़्यादा डराते हैं, जो टॉपिक्स आपको सबसे ज़्यादा डराते हैं, उन टॉपिक्स से APFC एग्जाम में केवल नौ क्वेश्चन पूछे गए थे और एनफोर्समेंट ऑफिसर एग्जाम के अंदर सिर्फ 17 क्वेश्चंस पूछे गए थे। और ये जो सारे के सारे टॉपिक्स हैं, एक तो 17 क्वेश्चन पूछे गए, ऊपर से जो क्वेश्चंस पूछे गए they were of very basic nature, बहुत ही ईजी क्वेश्चंस थे। यानी कि अगर आप इन टॉपिक्स के syllabus को एक बार भी ढंग से करके अगर चले जाओगे तो इन क्वेश्चंस को टैकल करना मुश्किल नहीं है। तो आप बिल्कुल भी syllabus को देख के घबराएं नहीं। ये जो टॉपिक्स हैं भले ही आपने आज तक कभी इनको नहीं पढ़ा है, लेकिन इनको पढ़ना ज़्यादा मुश्किल नहीं है। एक बार ही आप पढ़ के चले गए तो इनके जो बेसिक और इजी नेचर के क्वेश्चंस आते हैं आप उनको बड़े इजीली टैकल कर सकते हैं, ठीक है। क्वेश्चंस की वेटेज भी बहुत ज़्यादा आपको देखने को नहीं मिल रही है। तो पहले तो आपके मन में अगर कोई डर है तो उस डर को आप यहीं पे ख़त्म कर दें, ठीक है। दूसरी चीज़, अगर हम जनरल स्टडीज़ की बात करें तो जनरल स्टडीज़ में APFC में 37 और आपके एनफोर्समेंट ऑफिसर अकाउंट्स ऑफिसर में 23 क्वेश्चंस आए थे। जो सबसे ज़्यादा वेटेज आपकी लेके चलते हैं ईपीएफओ एग्जामिनेशन के अंदर वो है आपके quantitative aptitude, science, quantitative aptitude, science and computer. अगर आप ये जो तीन टॉपिक्स हैं, इन तीन टॉपिक्स को आप अच्छे से प्रिपेयर कर लेते हैं तो आपके इस एग्जाम को, इस पेपर को क्लियर करने के जो चांसेस है वो चांसेस अपने आप में बहुत इंक्रीज हो जाते हैं। आप वेटेज देखिए, लगभग 50% जो पेपर था एनफोर्समेंट ऑफिसर का, वो 50% पेपर आपका सिर्फ इन तीन टॉपिक्स के ऊपर कॉन्स्टिट्यूटेड था। और सबसे अच्छी बात यह है कि इसमें आपके कंप्यूटर के क्वेश्चन, क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड के क्वेश्चन बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं थे, ठीक है। साइंस के क्वेश्चंस को मैं कहूँगा कि इसके लिए आपको एक अच्छी नॉलेज होनी ज़रूरी थी, लेकिन ये जो दो टॉपिक्स हैं, ये दो टॉपिक्स आपके अगर आप अच्छे से प्रैक्टिस करके जा रहे हैं तो आप इनको टैकल कर सकते हैं। करंट अफेयर्स एक ऐसा एरिया है जिसको आप इग्नोर नहीं कर सकते, तो करंट अफेयर्स के भी आपको 21 क्वेश्चन और 15 क्वेश्चन आपको देखने को मिलते हैं। तो अब हम बात करते हैं कि ये जो पूरा का पूरा syllabus देख लिया, इतना कंफ्यूजिंग लग रहा है, बहुत ही बड़ा सा लग रहा है, इसको सिंप्लीफाई कैसे करें? आप तैयारी को पहले तो किस तरह स्टार्ट करें, ठीक है, और तैयारी को आप किस डायरेक्शन में लेके जाएं कि APFC एग्जाम की तैयारी करते करते आपके मल्टीपल एग्जाम्स की तैयारी हो जाए। तो देखिए, सबसे पहला काम जो आपको करना है वो है ये जो 15 से 20 क्वेश्चन आपको देखने को मिल रहे हैं करंट अफेयर्स के, इनको आपको स्ट्रॉन्ग करना है। करंट अफेयर्स को स्ट्रॉन्ग करने का सबसे अच्छा तरीका क्या है कि आप डेली न्यूज़पेपर पढ़ें। मैं ये नहीं कह रहा कि न्यूज़पेपर से आपको नोट्स बनाने हैं, आप डेली न्यूज़पेपर पढ़ें। अगर आपको ये समझ में नहीं आता कि न्यूज़पेपर को कैसे पढ़ना है तो आप कमेंट सेक्शन में बताइएगा, मैं एक न्यूज़पेपर किस तरह से पढ़ना होता है कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए उसको लेके भी आपकी अलग से वीडियो बना दूंगा, ठीक है। लेकिन करंट अफेयर्स के अंदर अगर आप अपने आप को स्ट्रॉन्ग करना चाहते हैं तो डेली न्यूज़पेपर पढ़िए। आपको नोट्स बनाने की ज़रूरत नहीं है, पर न्यूज़पेपर आपको डेली पढ़ना है ताकि आप न्यूज़ के हमेशा टच में रहें। कई बार ऐसा होता है कि जो आप पढ़ रहे हैं वो पढ़ा हुआ चीज़ आपने भले ही कहीं लिखी नहीं हुई है, लेकिन पेपर के अंदर जब आप ऑप्शन देखते हैं आपको याद आ जाती है। तो डेली आपको न्यूज़पेपर पढ़ना है। न्यूज़पेपर आप कोई भी ले सकते हैं, द हिंदू लें या फिर द इंडियन एक्सप्रेस लें। अगर आप अगर आप सिविल सर्विसेज की तैयारी नहीं कर रहे हैं तो आप न्यूज़पेपर के एडिटोरियल सेक्शन को छोड़ सकते हैं, लेकिन आपको न्यूज़पेपर की जो न्यूज़ होती है उस न्यूज़ को ज़रूर कवर करना है, ठीक है। बाकी जितना ज़्यादा पढ़ेंगे उतना आपको बेनिफिट होगा। तो ये तो हो गया कि आपको डेली न्यूज़पेपर पढ़ना ही पढ़ना है। इसके साथ साथ आपको कोई भी अच्छी मैगजीन जो आपको अच्छी लगती है वो मंथली मैगजीन को आप रेफर कर सकते हैं। अगर आप सिविल सर्विसेज एग्जाम की तैयारी नहीं कर रहे हैं तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि विजन आईएएस की मंथली मैगजीन जो होती है आप उसको रेफर ना करें, वाजीराम एंड रवि की मंथली मैगजीन होती है उनको रेफर ना करें। इनफैक्ट कोई भी सिविल सर्विसेज वाली जो मैगजीन्स हैं उन मंथली मैगजीन्स को आप रेफर ना करें। इसकी जगह आप क्या कर सकते हैं, आप किसी भी इंस्टीट्यूट की, चाहे आप हमारी मंथली मैगजीन जो अब हम रिलीज़ करना चालू कर रहे हैं आप उनको रेफर कर सकते हैं, या फिर आपको जो भी इंस्टीट्यूट अच्छा लगता है आप उनकी मंथली मैगजीन्स को परचेज कर सकते हैं और वहाँ से आप अपनी तैयारी कर सकते हैं। बस आपको ये इंश्योर करना है कि जो भी मंथली मैगजीन्स आप उठाएं उस मंथली मैगजीन के पेजेस 50 टू 55 से ज़्यादा नहीं होने चाहिए, ठीक है, वरना बहुत ज़्यादा बल्कि हो जाएगा, आप उसको कभी भी पढ़ नहीं पाएंगे। सिविल सर्विसेज की आप तैयारी कर रहे हैं तो उस केस में आप विजन हो गया या फिर वाजीराम रवि हो गया तो आप उन मैगजीन्स को रेफर करें, ठीक है। लेकिन अगर आप उसकी तैयारी नहीं कर रहे तो आप कोई और सिंपल मंथली मैगजीन ले जिसके अंदर वन लाइनर्स के ऊपर ज़्यादा फोकस हो, वन लाइनर्स एंड न्यूज़ के ऊपर ज़्यादा फोकस हो, एनालिसिस के ऊपर एनालिसिस के ऊपर फोकस की आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। ये तो हो गई आपके करंट अफेयर्स की बात। आपको अगर कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशंस के अंदर सक्सेसफुल होना है तो ये बात ध्यान बिठा लीजिए कि करंट अफेयर्स को इग्नोर करके आप सक्सेसफुल नहीं हो सकते। करंट अफेयर्स के लिए आपको डेली न्यूज़पेपर पढ़ना ही है और इसके बाद कोई भी एक मंथली मैगजीन जो आपको अच्छी लगती है वो आपको कवर करनी है। अगर किसी दिन का न्यूज़पेपर मिस होता है तो उसे मिस हो जाने दीजिए और अगले दिन से दोबारा चालू कर दीजिए। पीछे के न्यूज़पेपर के पीछे आपको ऑब्सेस नहीं करना है, ठीक है। तो करंट अफेयर्स अगर आप सिर्फ इतना भी कर रहे हैं तो आप करंट अफेयर्स में एक कॉन्फिडेंस के साथ एग्जाम हॉल के अंदर जा सकते हैं, ठीक है। फिर करंट अफेयर्स को आपको दिन का कम से कम एक से दो घंटा देना ही देना है, ठीक है। उसके बाद आपको किस टॉपिक्स के ऊपर सबसे ज़्यादा फोकस करना है वो है ये। करंट अफेयर्स आपके लगभग हर एग्जाम में पूछे जाते हैं। उसी तरह ये जो आपका बॉक्स है ये बॉक्स भी आपके लगभग हर एक पेपर के अंदर पूछा जाता है। ये जो सारे के सारे टॉपिक्स हैं इनकी अगर आपको बुक लिस्ट चाहिए तो वीडियो के एंड के अंदर वो सारी बुक लिस्ट मेंशन है, तो आप वहाँ से स्क्रीनशॉट लेके बुक्स को डाउनलोड कर सकते हैं, वहाँ से भी आप पढ़ सकते हैं, ठीक है। तो ये वाले जो टॉपिक्स हैं इन टॉपिक्स के अंदर आपको मैथ्स की तैयारी करनी है जिसको क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड कह सकते हैं, रीजनिंग की तैयारी करनी है, इंग्लिश की तैयारी करनी है। ये वाले सारे के सारे टॉपिक्स आपको एसएससी टाइप्स जो भी एग्जामिनेशन होते हैं उन सभी के अंदर पूछे जाते हैं। अच्छी खासी इनकी वेटेज रहती है, तो अगर आप एसएससी के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो उसी के साथ साथ आपके APFC की तैयारी हो जाएगी, एसएससी या फिर बैंक वगैरह, ठीक है।
आप आरबीआई वगैरह की भी तैयारी कर रहे हैं तो वहाँ पे भी ये वाले जो टॉपिक्स हैं, ये वाले टॉपिक्स काफ़ी पूछे जाते हैं, ठीक है। तो अगर आप इनकी अच्छे से तैयारी करेंगे तो इनके साथ साथ आपके एसएससी, बैंक और आरबीआई जैसे जो एग्जाम्स हैं आप उनको भी टारगेट कर सकते हैं। इन टॉपिक्स को आपको दिन में कम से कम थ्री टू फोर आवर्स देने हैं। थ्री टू फोर आवर्स मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि इनकी वेटेज जो है वो फिफ्टी परसेंट के आसपास है। फिफ्टी परसेंट वेटेज को आप बिल्कुल भी इग्नोर नहीं कर सकते। अगर आप दिन में तीन से चार घंटे भी देते हैं तो थ्री टू फोर मंथ्स के अंदर ये सारा का सारा syllabus आपका बहुत ही अच्छे से कवर हो जाएगा प्रैक्टिस के साथ। फिर उसके बाद भले ये जो तीन से चार घंटे आप दे रहे थे, तीन से चार घंटे रिड्यूस करके आप दिन के एक या दो घंटे के अंदर भी इन टॉपिक्स को कवर कर सकते हैं, ठीक है। तो सबसे पहली प्रायोरिटी आपको दिन का एक से दो घंटा करंट अफेयर्स को देना है और जितना भी हो सके उतना टाइम आप इन वाले सेक्शंस को देंगे, ठीक है। इसमें आप क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड से स्टार्ट कर सकते हैं और कंप्यूटर अवेयरनेस, जनरल इंग्लिश, इसकी वीडियोस आपको हमारे यूट्यूब चैनल पे भी मिल जाएंगी। नहीं तो आप कोई भी बुक्स जो आपके टेंथ क्लास तक की बुक्स होती हैं साइंस की, उनको रेफर कर सकते हैं आप, ठीक है। फिर आते हैं हम जनरल स्टडीज़ के ऊपर। जनरल स्टडीज़ में आपको मेजरली फोकस करना है इंडियन पॉलिटी के ऊपर, इकॉनमी के ऊपर और हिस्ट्री के ऊपर। सिर्फ ये तीन ही सब्जेक्ट आपके syllabus के अंदर मेंशन्ड है। तो इन सब की बुक लिस्ट वीडियो के एंड में आपको मिल जाएगी, इसके लिए आपको अलग से किसी स्ट्रेटेजी की ज़रूरत नहीं है। तो जिस्ट ये निकलता है कि ये जो तीन हमने बॉक्स बना रखे हैं, ये वाला, ये वाला और करंट अफेयर्स, ये तीन बॉक्स की तैयारी आप अभी से स्टार्ट कर दीजिए, क्योंकि अगर आपको APFC के अंदर अपीयर होना है और आपने इन तीन बॉक्सेस को प्रिपेयर कर लिया तो आप ये मान के चलिए कि हंड्रेड क्वेश्चंस के आसपास तक आप अपने आप को प्रिपेयर करके जा रहे हैं। इसके बाद आपके पंद्रह से बीस क्वेश्चन हैं जो कि इस बॉक्स से पूछे जाएंगे, ठीक है। इनकी प्रिपरेशन आप अगर ईमानदारी से करते हैं तो दो से तीन महीने के अंदर बड़े आराम से हो सकती है। इनके जो क्वेश्चंस हैं बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट नेचर के नहीं पूछे जाते, ईजी नेचर के पूछे जाते हैं और बड़े आराम से आप दो से तीन महीने में प्रिपेयर करके जा सकते हैं, ठीक है। अब हम बात कर लेते हैं, ये जो आपको बॉक्स देखने को मिल रहा है, इस बॉक्स की अगर आपको बुक लिस्ट या फिर सोर्सेज चाहिए, अगर आप खुद से तैयारी करना चाहते हैं तो वो सोर्सेज हमने वीडियो के एंड वाले सेक्शन के अंदर मेंशन कर रखे हैं। लेकिन अगर आप पेड कोर्स लेना चाहते हैं तो examquest का APFC ट्रायम्फ बैच नाइनटीन सितंबर से स्टार्ट होगा। इस बैच की सारी की सारी डिटेल्स आपको एक सेपरेट वीडियो के अंदर प्रोवाइड कर दी जाएंगी। अगर आप ये जानना चाहते हैं कि हमारे कोर्स के अंदर क्या-क्या चीज़ें प्रोवाइड होंगी या हमारे कोर्स से जुड़ा हुआ कोई भी डाउट आपको लगता है कि आपको आ सकता है, तो इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में हमें बता दीजिए, ताकि जो मैं आपकी डिटेल्ड वीडियो बनाऊं हमारे कोर्स को एक्सप्लेन करते हुए उसके अंदर आपके सारे के सारे डाउट्स को मैं रिजॉल्व कर दूं और एक ही जगह पे आपको सारी की सारी क्वेरीज रिजॉल्व मिल जाए। तो अगर आप पेड कोर्स लेना चाहते हैं तो नाइनटीन सितंबर से हमारा वो कोर्स स्टार्ट हो जाएगा, उसकी डिटेल्स आपको जल्दी प्रोवाइड कर दी जाएंगी। और अगर आप खुद से तैयारी करना चाहते हैं तो ये है वो बुक लिस्ट जो कि आप फॉलो कर सकते हैं, जो कि सेलेक्टेड कैंडिडेट्स ने फॉलो किया। अगर आप इंग्लिश की तैयारी करना चाहते हैं खुद से तो आप कोई भी अच्छी सी बुक ले सकते हैं इंग्लिश की, जहां पे आप ग्रामर की प्रैक्टिस कर सकें, जहां पे आप एरर डिटेक्शन की प्रैक्टिस कर सकें।
एरर डिटेक्शन आता है इसके अंदर, इसके अंदर आपका सेंटेंस अरेंजमेंट आता है और आपकी वोकेबलरी आती है। वोकेबलरी के अंदर मैंने सबको शामिल कर दिया, एंटोनिम सिनोनिम हो, वन वर्ड हो, वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन वगैरह, ये सब शामिल कर दिए, ठीक है। तो इंग्लिश के लिए एक आती है आपकी प्लिंथ टू पैरामाउंट, बहुत ही अच्छी बुक है, इसको आप अच्छे से रेफर कर सकते हैं। अगर आपके पास कोई और बुक पड़ी है इंग्लिश की जहां से आप प्रैक्टिस करते हैं तो वो बुक भी सफिशिएंट है। तो आप दिन का तीन चार महीने तक अगर आप दिन का थर्टी मिनट्स इंग्लिश को देते हैं then it is more than enough. English के लिए आपको इतना टाइम भी देंगे तो आपका काम चल जाएगा। जो आर्ट एंड कल्चर है, आर्ट एंड कल्चर के लिए आप नितिन सिंघानिया की बुक ले सकते हैं, ठीक है। अगर आपको आर्ट एंड कल्चर की अलग से तैयारी नहीं करनी है तो मेरा सजेशन क्या रहेगा कि आप आर्ट एंड कल्चर को हिस्ट्री से अलग करके ना पढ़ें। जो हमारी हिस्ट्री है, जिस तरह हमारी हिस्ट्री आगे प्रोग्रेस करती रही है उसी हिसाब से हमारा आर्ट एंड कल्चर भी चलता रहे, तो आप हिस्ट्री के साथ साथ ही आर्ट एंड कल्चर को पढ़ें। तो उसका सबसे बेस्ट तरीका क्या है कि आप पहले एंशिएंट हिस्ट्री पढ़ें, फिर मिडिवल और फिर मॉडर्न हिस्ट्री पढ़ें। इनके जो बुक सोर्सेज है वो क्या है, एंशिएंट हिस्ट्री के लिए आप एनसीईआरटी की बुक रेफर कर सकते हैं या हमारी यूट्यूब पे आपको वीडियो मिल जाएगी, वहाँ से भी आप इसको देख सकते हैं। मिडिवल हिस्ट्री के लिए आप सतीश चंद्रा को फॉलो कर सकते हैं या हमारा चैनल पे आपको वीडियो मिल जाएगी और जिसके नोट्स आप लेके पढ़ सकते हैं। मॉडर्न इंडिया हिस्ट्री के लिए बिपिन चंद्रा या स्पेक्ट्रम, कोई भी एक आपको रेफर करनी है, दोनों नहीं करनी, सिर्फ एक सिंगल सोर्स, या फिर इसकी भी वीडियो आपको हमारे चैनल पर मिल जाएंगी। ये सब वीडियो जो है फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल है, ठीक है। अगर आप इनको अच्छे से पढ़ रहे हैं तो आर्ट एंड कल्चर को कवर करना आपके लिए बहुत ही ईजी हो जाता है और आपकी एक कहानी भी दिमाग में बैठती जाती है कि किस तरह हमारा आर्ट एंड कल्चर इवॉल्व हुआ। फिर इंडिया की पॉलिटिक्स की अगर हम बात करें तो आप इंडियन पॉलिटिक्स सिंस इंडिपेंडेंस पढ़ सकते हैं। ये बुक आपकी अंडरस्टैंडिंग के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छी बुक है, ठीक है। इंडियन पॉलिटी के लिए आप लक्ष्मीकांत को रेफर कर सकते हैं। लक्ष्मीकांत एक वन स्टॉप सॉल्यूशन होता है जितने भी आपके वन डे एग्जाम्स होते हैं इंडियन पॉलिटी के, बहुत ही अच्छी बुक है। लेकिन लक्ष्मीकांत के साथ सबसे बड़ी दिक्कत यह है कि हज़ार से भी ज़्यादा पेजेस हैं इसके अंदर, तो इसीलिए इंडियन पॉलिटी का अगर आपको शॉर्टकट चाहिए या फिर आपको मुश्किल लगती है तो आप हमारी वीडियोस देख सकते हैं यूट्यूब चैनल के ऊपर और हमारे नोट से भी इनको पढ़ सकते हैं, ठीक है। वीडियोस आपको चैनल पर मिल जाएगी। इंडियन इकॉनमी की आप खुद से तैयारी करना चाहते हैं तो इंडियन इकॉनमी की संजीव वर्मा एक बहुत ही सिंपल बुक है। इसके अंदर आप बिल्कुल एक जैसे नॉवल पढ़ते हैं, नॉवल की तरह इंडियन इकोनॉमी को पढ़ पढ़ के चीज़ों को समझ सकते हैं। नॉवल की तरह एक ईजी लैंग्वेज को इसके अंदर फॉलो किया हुआ है, ठीक है। सिविल सर्विसेज की तैयारी कर रहे हैं तो श्रीराम आईएएस से ज़्यादा अच्छे नोट्स कोई भी नहीं है, तो इन दोनों में से कोई भी एक आप रेफर कर सकते हैं, ये आपकी पर्सनल चॉइस है। इंडियन इकोनॉमी में आपको करंट अफेयर्स के ऊपर बहुत ज़्यादा फोकस करना होगा और ऐसा इसलिए है क्योंकि यूपीएससी इंडियन इकोनॉमी में जो हम ट्रेंड देख रहे हैं, यूपीएससी अपने हर एक एग्जाम के अंदर इंडियन इकोनॉमी में थ्योरी को करंट अफेयर्स से लिंक करके पूछता है, तो करंट अफेयर्स के साथ आपको इसको फोकस करके पढ़ना है। इंडियन इकोनॉमी के भी बेसिक्स के जो लेक्चर्स हैं वो लेक्चर्स आपको हमारे चैनल पर मिल जाएंगे। मैं यहाँ पे लिखना भूल गया हूँ, लेकिन उसको भी आप हमारे चैनल से कवर कर सकते हैं। जनरल साइंस के लिए एनसीईआरटी से बेस्ट कुछ भी नहीं है। हमारे चैनल पे जनरल साइंस के आपको फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो तीनों के लेक्चर्स मिल जाएंगे। आपकी एक अच्छी अंडरस्टैंडिंग वहाँ से डेवलप हो जाती है। इनफैक्ट ज़्यादातर चीज़ें आपको उसी लेक्चर में याद कराने की कोशिश रही है, वहाँ से करें। प्लस जनरल साइंस के आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन ज़रूर फॉलो करने हैं, प्रिपेयर करने हैं। अकाउंटिंग एंड ऑडिटिंग के लिए आपको या तो टी एस ग्रेवाल या फिर इलेवेंथ क्लास की एनसीईआरटी, ट्वेल्थ क्लास के कुछ सेलेक्टेड टॉपिक्स हैं जो कि आपको कवर करने होते हैं। अकाउंटिंग के syllabus को एक डिटेल में डिस्कस करने के लिए अलग से आपको वीडियो प्रोवाइड की जाएगी ताकि ये अकाउंट से जुड़े हुए आपके जितने भी डाउट्स हैं वो उस वीडियो के अंदर कवर हो जाएं। लेकिन फिलहाल अगर आप खुद से तैयारी को स्टार्ट करना चाहते हैं तो आप एनसीईआरटी टी एस ग्रेवाल से स्टार्ट कर सकते हैं। अगर आपको नहीं समझ में आता तो हमारे चैनल पे भी अकाउंट्स के आपको लेक्चर्स मिल जाएंगे। कंप्यूटर अवेयरनेस, आप कोई भी बुक फॉलो कर सकते हैं कंप्यूटर अवेयरनेस की, और उसके बाद प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस आप फॉलो कर सकते हैं। हमारे चैनल पे इसकी भी वीडियोस अवेलेबल है। इंडस्ट्रियल रिलेशंस के लिए एस सी श्रीवास्तवा एक बहुत ही अच्छी बुक है, आप उसको फॉलो कर सकते हैं। इग्नू का मटेरियल आता है इंडस्ट्रियल रिलेशन लेबर लॉ का, आप इग्नू के मटेरियल को भी फॉलो करके अपनी तैयारी को आगे ले जा सकते हैं। गवर्नेंस, पॉपुलेशन डेवलपमेंट, ग्लोबलाइजेशन, ये ऐसे टॉपिक्स हैं जिसकी आपको अलग से कोई भी APFC के लिए बुक नहीं मिलेगी। आपको जितना भी मटेरियल मिलेगा इन टॉपिक से जुड़ा हुआ वो मटेरियल होगा सिविल सर्विसेज वाला। तो सिविल सर्विसेज के अंदर बहुत ज़्यादा फोकस होता है एनालिसिस के ऊपर। तो अगर आप सिविल सर्विसेज की तैयारी नहीं कर रहे तो आपके लिए उन बुक्स को रेफर करना ज़्यादा फायदेमंद नहीं रहेगा। मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप कुछ समय के लिए इसका वेट करें, हम अपना स्टडी मटेरियल निकालेंगे, सिंपल कम पेजेस के अंदर मटेरियल होगा, तो आप उस स्टडी मटेरियल को परचेज करके इन टॉपिक्स को कवर कर सकते हैं। लेकिन अगर आपको खुद से तैयारी करनी है तो फिर आप किसी भी इंस्टीट्यूट के नोट्स ले सकते हैं। मेरा पर्सनल सजेशन रहेगा कि एक तो इनकी वेटेज ज़्यादा नहीं है, प्रीवियस ईयर पे, पेपर के एनालिसिस में हमने वो देखा। दूसरा, जो बुक्स हैं आपको उतने एनालिसिस वाली बुक्स पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, तो इसीलिए वेट करेंगे, आपका फ़ायदा रहेगा। सोशल सिक्योरिटी के लिए आप किसी भी इंस्टीट्यूट के नोट्स ले सकते हैं या फिर आप हमारे भी नोट्स से रेफर कर सकते हैं। ये सोर्सेज हैं जो कि सेलेक्टेड कैंडिडेट्स ने अपने एनफोर्समेंट ऑफिसर के एग्जाम को क्लियर करने के लिए फॉलो किए थे। जो हमें सबसे बेस्ट सोर्सेज लगे हमने उन्हीं को ही इस लिस्ट के अंदर रखा है। हम नहीं चाहते कि आप कंफ्यूज हो कि एक ही सब्जेक्ट के लिए आप दो दो तीन तीन बुक पढ़ रहे हैं, इसीलिए सबका मैंने आपको सिर्फ एक एक सोर्स ही बताया। कोई भी एक उठा लीजिए और वही पढ़ते रहिए, ठीक है। ये तब है जब आप खुद से तैयारी करना चाहते हैं, और अगर आप पेड कोर्स लेना चाहते हैं तो आप कहीं से भी ले सकते हैं। अगर आप examquest का लेना चाहते हैं तो 19 सितंबर से वो भी आपको अवेलेबल हो जाएगा। उसकी डिटेल्स जल्दी ही आपको एक वीडियो के अंदर शेयर की जाएंगी। वीडियो अगर आपको अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, अपने दोस्तों के साथ हमारे चैनल के बारे में शेयर करें, और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। हमें आपके सपोर्ट की बहुत ज़रूरत है। हम हमेशा कोशिश करते हैं कि आपको क्वालिटी कंटेंट दिया जाए। तो अगर आप हमसे कोई भी क्वेरी आपके मन में आती है, आप हमसे कोई भी चीज़ पूछना चाहते हैं तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। Thank you.